Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए पनीर की एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आई हूँ, malai makhani paneer. अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है और अगर आप पनीर कढ़ाई या पनीर मसाला या टिपिकल कोई भी पनीर की सब्ज़ी खा के बोर हो चुके हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो आइए इसे बनाते हैं। malai makhani paneer बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया ये 400 ग्राम पनीर, जो कि मैंने मार्केट वाली पनीर ली है। आप कोई भी पनीर यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसे लंबे लंबे पीसेज में कट करूँगी, तो शेप आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं जैसा आप रखना चाहते हैं। यहाँ पे मैंने इस तरह का शेप रखा है, थोड़े बड़े बड़े पीसेज रखे हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे पनीर को कट कर लिया है। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है 15 से 16 काजू, जिसे मैंने पानी में भीगने के लिए डाल दिया था 15 से 20 मिनट पहले। दो मीडियम साइज के प्याज लिए हैं जिसे मैंने मोटे मोटे टुकड़ों में कट किया था और अभी मैंने इसे पीस के इन दोनों चीज़ों का पेस्ट बना लिया है। और अभी यहाँ पे मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, तीन लाल मिर्च लिए, तीन छोटी इलायची, एक छोटी चम्मच जीरा लिया है, एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया लिया है, 10 से 15 मैंने यहाँ पे लिए काली मिर्च। और अभी मैंने यहाँ पे लिए कढ़ाई और सारे मसाले को मैंने इसमें डाल दिया है और इसे हमें सूखा ही भुनना है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखें और इसे 2 से 3 मिनट आप भुनें, उतने में ये अच्छे से भुन जाती है। और इसे फिर ठंडा करके हमें इसका पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें भुन चुकी है, तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। और अभी मैंने फिर से कढ़ाई को स्टोव पे डाल दिया है और अभी मैंने इसमें ऐड किया है 2 बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुकी है, तो इस टाइम पे जो पनीर हमने कट करके रखा था वो हम इसमें फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहें तो पनीर को butter में भी फ्राई कर सकते हैं या फिर बिना फ्राई करे भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो बस आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी देर में ही नीचे से ब्राउन हो चुकी थी, तो मैंने इसे पलट दिया है। और इसी तरह से हम सारे पनीर को फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे आप पनीर का कलर देख सकते हैं, ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है, तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। और अभी उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल है, तो मैंने यहाँ पे और थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है, लगभग 3 बड़े चम्मच ऐड किए हैं। 2 बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे butter ऐड किया है। और अभी जो हमने प्याज पीस के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इन सब चीज़ों को हम भूनेंगे। तो आज हम बना रहे हैं malai makhani paneer, इसलिए मैंने इसमें मक्खन ऐड किया है, मतलब butter. अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं फ्रेंड, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा टेस्ट में। और यहाँ पे अभी हमें इसे बहुत अच्छे से भुनना है, तो साथ में ही मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और अभी हम प्याज और लहसुन को साथ में भूनेंगे ताकि इसका सारा कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ पे मैं इसे ढक के भून रही हूँ ताकि छींटे बाहर तक ना आए। और यहाँ पे मैंने इसे 4 से 5 मिनट भून लिया था। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 बड़े चम्मच दही, जो कि ताज़ी दही है, इसे मैंने अच्छे से फेंट के ऐड किया है। और अभी हम प्याज और दही को साथ में भूनेंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे मिक्स करने के बाद इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है। और साथ में यहाँ पे मैंने मसाले को भी पीस लिया था, ऐसे ही सूखा पीसना है हमें और बहुत बारीक नहीं पीसना है, ऐसे हल्का सा दरदरा पीसना है और वो डाल के मैं इसे भून रही हूँ। सारी चीज़ों को फिर से मैंने भून लिया था और अभी जो हमने काजू का पेस्ट बनाया था वो इसमें ऐड कर देना है और अभी हमें फिर से इसकी भुनाई करनी है। तो साथ में मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है, तो नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ऐड करें फ्रेंड। और अभी हम इसे ढक के अच्छे से भुनेंगे तब तक जब तक कि आप देखेंगे कि ऊपर से तेल सेपरेट ना हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से भुन चुकी है और इसका कलर एकदम चेंज हो चुका है। तो इस टाइम पे जो पनीर हमने फ्राई करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे और एक से डेढ़ मिनट तक इसे फिर से भून लेंगे। तो अभी पनीर को भूनते समय ही हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच फ्रेश क्रीम। आप चाहें तो इसकी जगह पे घर की मलाई भी ऐड कर सकते हैं और हम लोग बना रहे हैं malai makhani paneer. तो इस रेसिपी में आपको मलाई या फिर फ्रेश क्रीम ज़रूर ऐड करना है, इसी से इसका टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाता है बाकी की रेसिपीज से। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है और अभी मैंने इसमें ऐड कर दिया था एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड किया है और थोड़ा सा पानी ऐड किया है। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, तो हमें इसकी गाढ़ी ग्रेवी ही बनानी है, लेकिन मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो लगभग मैंने आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड किया है और इसे मिक्स करके मैंने ढक के पाँच मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे पका लिया है। और ये हमारी malai makhani paneer पूरी तरह से रेडी है। तो आप चाहें तो इसे इस तरह भी सर्व कर सकते हैं क्योंकि ये पूरी तरह से रेडी है। लेकिन इसे और ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनाने के लिए साथ में सुंदर भी और ज़्यादा दिखेगा, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में एक बड़ा चम्मच ऑयल डाला है, एक टमाटर और एक शिमला मिर्च ली है जिसे बड़े बड़े पीसेज में कट किए थे। थोड़े से लंबे पीसेज में मैंने अदरक डाला है कट करके, दो हरी मिर्च भी ऐड की है और बस इसे हमें थोड़ा सा सौटे करना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। साथ में मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है और बस इसे एक से दो मिनट तक मैंने इस तरह भून लिया है। और अभी हम इसे पनीर के साथ मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हमें एक से दो मिनट ही पकाना है, सब्जी में क्रंच रहने देना है हमें। और बस आप देख सकते हैं मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है और अभी मैं इसे बस इस तरह से मिक्स करते हुए चला के और दो मिनट पका ली हूँ। लास्ट में मैंने थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर दिया है और ये हमारा malai makhani paneer पूरी तरह से रेडी है। तो आप इस फेस्टिवल इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.